हेलो दोस्तों, welcome to IndianShareTips.com और हम आपको बताने वाले हैं दो ऐसे चार्ट जिनमें आप पैसा लगा करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। मुनाफे के साथ आपको टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में भी बताएँगे कि क्या रीजन है वो आपको बाय या सेल का क्यों मौका दे रहे हैं। तो इस वीडियो को आप आज भी देख सकते हैं और कुछ समय के बाद भी देख सकते हैं, क्योंकि इसमें जो टेक्निकल चार्ट पैटर्न आपको दिखा रहे हैं वो आपको समझ आ जाएँगे और उसके बाद आप यहाँ से आज के बाद का चार्ट पैटर्न कंपेयर कर सकते हैं कि कैसे stock ने बिहेव किया, क्या उस stock ने दिए हुए पैटर्न के मुताबिक कार्रवाई की कि नहीं की। So keep on referring to these charts time and again, तो आपके दिमाग के अंदर जो चार्ट पैटर्न कैसा होता है वो छप जाएगा और जैसे ही आप कोई भी चार्ट देखेंगे stock चार्ट, आप इमीडिएटली उस चार्ट को जाएँगे पहचान और आपको मिलेगी मनी मेकिंग अपॉर्चुनिटी। तो चलते हैं टॉपिक के ऊपर। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं l&T और मैकडॉवेल के चार्ट्स जो कि आपको अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं पैसा बनाने का। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना IndianShareTips चैनल को ना भूले और अपने दोस्तों को भी भेजें आगे, क्योंकि ये हमें एक मोटिवेशन देता है कि हम और भी अच्छे वीडियोस आपके लिए बनाते रहे। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, शेयरिंग इज केयरिंग। तो हम आ रहे हैं चार्ट पे l&T का, पर उससे पहले हम ये स्क्रीनशॉट देखेंगे जिसमें हमने आपको सारी तरह के गैप्स के बारे में समझाया है और आज हम कंसंट्रेट करेंगे रन अवे गैप के ऊपर। तो बेसिकली आपके सामने exhaustion gap, run away gap, break away gap and common gap. तो बेसिकली ये चार गैप पैटर्न्स होते हैं जो कि आप किसी भी चार्ट के अंदर देख सकते हैं। तो इस समय l&T रन अवे गैप दिखा रहा है। हम चलते हैं मेन टॉपिक के ऊपर। तो l&T का चार्ट आप देख पा रहे हैं और डेट देखेंगे ट्वेंटी थर्ड फरवरी का ये डेट है, यानी कि फ्राइडे का लास्ट चार्ट है और ये वीडियो हम संडे को बना रहे हैं ताकि आपके पास लेटेस्ट एनालिसिस अवेलेबल हो जिसके ऊपर आप पॉन्डर करके इन्वेस्टमेंट का डिसीजन ले सकते हैं। तो सबसे पहले है रन अवे गैप सपोर्ट इस चार्ट के अंदर दिख रहा है और आपके लिए ये रन अवे गैप सपोर्ट दिखा दिया जो कि 3197 से 3250 के बीच में है। याद रखो ये एक कोई स्ट्रेट लाइन नहीं होती, ये एक बैंड होता है, ओवर ए परसेंटेज आप बोल सकते हैं कि 2 से 3 परसेंटेज के बीच का ये बैंड आप लेकर के चल सकते हैं। ये कहना कि it is a single line, पत्थर की लकीर है, वो गलत होगा। So always remember support and resistances are bands and not lines as shown in the chart. तो जो आपको बताते हैं कि सपोर्ट एक सिंगल लाइन है वो गलत है, उसको अपने दिमाग से निकाल दीजिए और बैंड कंसेप्ट को अपने दिमाग के अंदर लेकर के आए। तो इस समय अगर आप देखें तो ये l&T का चार्ट 3250 रुपए की सपोर्ट से ऊपर बाउंस कर रहा है, तो आप इसमें लॉन्ग हो सकते हैं 3250 के ऊपर और टारगेट्स हो सकते हैं 3461, 3553 और 3645। चांसेस ऑफ इसके ऊपर जाने के ज्यादा हैं क्योंकि बुलिश एनवायरनमेंट में है, पर अगर इसने ये वाला गैप तोड़ते हुए 3197 को ब्रेक किया डिसाइसिवली तो it can fall to 3138, further fall to 3046 and finally it can fall till 2954। L&T एक अच्छा stock है, अगर इन नीचे लेवल्स पे आपको मिले तो आप इसको एक्यूमुलेट भी कर सकते हैं for a long period, 5 years, 10 years, क्योंकि इसके प्रोजेक्ट्स बड़े-बड़े होते हैं, गेस्टेशन पीरियड भी इसका ज्यादा होता है, तो give it time and it will give you good returns. तो हमें उम्मीद है कि आपको इसका run away gap support clear हो गया होगा। Now we move to McDonald chart. तो मैकडॉवेल के साथ सब लोग रिलेट कर सकते हैं क्योंकि ये सब लोग कंज्यूम करते हैं और पार्टीज का फेवरेट है। पर शायद ये पहली बार हुआ होगा कि लोग बोलते हैं कि जब शरीर से आत्मा
शरीर का अंत होने के बाद स्पिरिट सबसे पहले शरीर को छोड़ती हैं, जबकि विजय माल्या के केस में उनकी स्पिरिट्स इंडिया में ही रह गई और वो शरीर को लेकर के यूके चले गए। तो ये एक, अ, लाइटर नोट पे है। तो चलते हैं मेन टॉपिक के ऊपर। कुछ टेक्निकल वजह के करके हमें यहाँ पर वॉइस ओवर करना पड़ रहा है क्योंकि कुछ दो मिनट का हमारा ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हुआ, तो rather than recording the new video हम उसी को ही आगे वॉइस ओवर कर रहे हैं। तो देख सकते हैं कि अगर चैनल पैटर्न कंटिन्यूअस हो तो वो ऊपर की तरफ चलता जाएगा और आपने एग्जिट नहीं करना जब तक कि लोअर चैनल की ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं करता। और हम देखेंगे कि अपसाइड चैनल पैटर्न काफ़ी रिलायबल है और कैसे उसका एंट्री लेना है और कैसे एग्जिट लेना है ये इस चार्ट के अंदर दिखाया गया है। और हम चलते हैं अब मेन टॉपिक चार्ट के ऊपर जो कि है आपका मैकडॉवेल का, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि stock आपका अगर ब्रेक कर जाता है ट्रेंड लाइन को तो targets can be 1219, 1259 and 1299।
और चार्ट को गौर से देख लीजिए, अंडरस्टैंड द ट्रेंड लाइन, कहाँ कहाँ पे ब्रेक कर सकता है और नीचे की तरफ अगर ब्रेक करता है तो stock गिर सकता है 1120, 1080 और 1040। तो आप इन लेवल्स को अपने पास ध्यान में रख सकते हैं so that you are on the right side of the market. Aim है कि जब भी ट्रेड करें करेक्ट पैटर्न के साथ ट्रेड करें, ऊपर भी जा सकता है नीचे भी जा सकता है, तो जो लेवल को ब्रेक करे आपने उस दिशा में ट्रेड करना है। याद रखें प्राइस इज सुप्रीम, जो आपको ग्राउंड के ऊपर चार्ट में प्राइस दिख रहा है उसी मुताबिक आपने ट्रेड करना है। अपने कंफर्मेशन बायसेस को साइड में रखते हुए आप ट्रेड करें और आप अच्छा मुनाफा कमाएंगे। और हमारी यही कोशिश है कि you be on the right side. Intraday में आपका इंटरेस्ट है तो none can beat our Bank Nifty option tip. एक घंटा सुबह दीजिए और दस हज़ार कैपिटल के साथ आप रोज़ाना अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं।